अपने फेवरेट फोटो का फोल्डर डिलीट हो जाना दोस्तो बहुत ही दुख की बात है मेरे साथ भी हुआ था और एक ना एक दिन आपके साथ भी हुआ होगा तो दोस्तो अगर यह आपके साथ हुआ है और आप उन में से कुछ फोटो को recover करना चाहते है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताऊँगा कि कैसे deleted photos को recover कर सकते है वो भी बिल्कुल आसान तरीके से तो दोस्तों बीना टाइम के वाई वीडियो शुरू करते है तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको एक एप्लिकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिस्प्शन में दे दूँगा आप वाँसे इसे डाउनलोड कर लिजेगा और यह है वो एप्लि रिक HKR है है लेकिन हम जो यहां पर बीना रूट वाला यानि कि यहां पर आप देख सकते हैet बेजिक फॉर्टम कर दोंगा और तो आप देख सकते हैं आपनीछे स्के चुरू हों है कि यहाँ पर हमारे सारे फोल्डर हो मेसे जो है यह एप्लिकेशन जो स्कैनिंग करेगा और दोस्तों मैं आपको एक पोरणिंग देना चालता हूं कि इस एपलिकेशन में वह फोटो भी आपको शोग करेंगे जो आपकी फॉन मेमरी और मेमरी चार में अवैलीबल होंगे यानि की आपके फोन में जो फोटो है जो डिलिट नहीं भी हुए वो फोटो भी आपको यहाँ पर दीखेंगे तो आप जो है कॉमेंट देने मतलग जाना इस वीडियो के नीचे के भाई यह नहीं हो रहा है या यह एप्लिकेशन वर्क नहीं करता है आप फेक हो आप जो है सारे फोटो पर चेक कर लिजिए गैरंटी मैं आपको देता हूँ कि जो फोटो डिलीट हो गए है वो भी आपको दिखेंगे 60% फोटो जो है आपको अपने गैलरी वाले दिखेंगे और 40% जो फोटो से वो आपको डिलीटेड दिखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे दोस्तो आपका फोट बहुत ही पूराना होगा तो यहाँ पर 8000 जितने फोटो जो है यह आपका एप्लिकेशन स्कैन करके देगा लेकिन दोस्तो यहाँ पर जो है इतना सारा टाइम में आपको नहीं दे सकता तो यहाँ पर अभी 158 पाइल पाउंड हुई है और यह चलता ही रहेगा जहां तक यह फोटो स्कैन नहीं कर लेता तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कोई भी फोटो डिलीटेड दिख जाता है तो आपको उसे कैसे सेव करना है तो मान लेज़े कि यह वाला जो फोटो है मुझे उसे सेव करना है जो कि डिलीट हो गया था तो आपको यहाँ पर टिक करना है और यहाँ पर नीचे रिकावरी वाले ओप्चन पर क्लिक करना है और यहाँ पर बीच आ जो ऑप्चन है save the files to custom location on your device उस पर क्लिक करना है इस बाद जो है यहाँ पर हमारा memory card यहाँ पर नीचे से सीलेक कर लेना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर same files और one file saved successfully तो यहाँ पर जो है यह अप्ग्रेड करने के लिए बोल आ है तो मैं यहाँ पर नो थैंक्स करूंगा तो दोस्तो इस तरह से के आप जो है अपने डेलिएर फोटो को वापस ला सकते है और इसके लिए आपको जो है किसी भी चार्ट देने की जरूरत नहीं है काफी सारी पेड़ एप्लेकेशन आती है लेकिन यह एप्लेकेशन जो है काफी बेस्ट है जो मैंने अभी तक यूज की है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर आप ल